एक तरफ हमने संगमा के बयान को देख लिया, कलाम रेस से बाहर चले गए, अब मेनका गांधी भी कह रही हैं कि प्रणब को एक सर्वसम्मति से बनाया जाना चाहिए राष्ट्रपति। क्या विकल्प बचे हैं एनडीए के पास?
देखिए, एक तो साफ है कि विपक्ष की चूक हुई है। ये कांग्रेस की स्ट्रेटेजी पर, रणनीति पर अति निर्भरता थी कि कांग्रेस नाम घोषित करे तो हम जाएँगे। दूसरी चूक है उन लोगों पर विपक्ष का, खासकर भारतीय जनता पार्टी के उन नेताओं का, जो कहते हैं प्रणब के नाम पर सहमति बने। ये तो सोनिया गांधी जी ने एक नाम दिया है, तो एक नाम पर आम सहमति क्या बनती? यदि कांग्रेस की तरफ से तीन नाम आते, चार नाम आते तो सहमति की बात थी। ये तो एक बात रही। दूसरी बात मुझे लगता है कि यह चुनाव कोई महत्वहीन चुनाव नहीं है, सिर्फ राष्ट्रपति का चुनाव नहीं है। दो तीन अवसर आए हैं जब राष्ट्रपति का चुनाव व्यवस्था, विचार का चुनाव बना, व्यक्ति का चुनाव नहीं बना। 1974 में जब इंदिरा गांधी की व्यवस्था को चुनौती मिल रही थी तो लेफ्ट और राइट दोनों ने मिलकर त्रिदीव चौधरी को कैंडिडेट बनाया। जानते थे कि हम चुनाव हार जाएँगे, लेकिन वो फखरुद्दीन अली अहमद के खिलाफ कैंडिडेट नहीं थे, वो श्रीमती इंदिरा गांधी की उस व्यवस्था के खिलाफ कैंडिडेट थे जिसके खिलाफ एक माहौल बन रहा था।
जी।
1969 में इंदिरा गांधी ने नीलम संजीव रेड्डी के खिलाफ जब बीवी गिरी को उतारा तो वो, वो बीवी गिरी, वो नीलम संजीव रेड्डी के खिलाफ नहीं थी, वो उस विचार के खिलाफ थी जो विचार उनको कांग्रेस के भीतर चुनौती दे रही थी। आज वही स्थिति आ गई है कि आज विपक्ष को कांग्रेस को चुनौती देनी पड़ेगी। प्रणब दा कितने अच्छे हैं कितने अच्छे नहीं है, ये एक अलग सवाल है कि यह व्यवस्था सोनिया नहीं तो म, म, मुझे लगता है मुझे लगता है नहीं, एनडीए यदि चुनौती नहीं देती है तो इनकी चूक होगी।
लेकिन यही डिलेमा नहीं है एनडीए के सामने अभी, चुनौती दें या ना दें, सहमति बने ना बने।
एनडीए को चुनाव में आना चाहिए और जरूरत पड़े तो एल के आडवाणी जैसे नेताओं को भी चुनाव में उतार देना चाहिए। और मैं कहता हूं कि ध्रुवीकरण, मैं कहता हूं कि यदि कोई शख्सियत आता है, आडवाणी की तरह शख्सियत आते हैं या कलाम ने डिक्लाइन कर दिया और कलाम भी मना लिए जाते हैं तो ये चुनाव बहुत ही रोचक चुनाव होगा, कांग्रेस को चुनौती मिलेगी।
आप ये कह रहे हैं कि आडवाणी आडवाणी भी उम्मीदवार हो सकते हैं,
और इस चुनाव में वोट अकॉर्डिंग टू कॉन्सेंस जो श्रीमती गांधी, इंदिरा गांधी ने नारा दिया था, वो अपने बचाव के लिए नारा दिया था, आज इस व्यवस्था को मिटाने के लिए नारा देना चाहिए।
लेकिन आप ये कह रहे हैं कि दो विकल्प एनडीए के पास अभी हैं। जो सवाल उठ रहा था कि विकल्प हैं कि नहीं एनडीए के पास, आप कह रहे हैं कि आडवाणी और कलाम को वापस रेस में लाने की का विकल्प है।
नहीं, अगर जरूरत, मैं, मैं, मैं एक बात कर रहा हूँ, जब जरूरत पड़े तो लालकृष्ण आडवाणी भी क्यों नहीं उम्मीदवार? जब प्रणब मुखर्जी उम्मीदवार हो सकते हैं तो लालकृष्ण आडवाणी क्यों नहीं उम्मीदवार हो सकते हैं? जब एक एक्टिव पॉलिटिशियन को, जो फाइनेंस मिनिस्टर है, उनको इस्तीफा दिलाकर आप चुनाव लड़ा रहे हैं, और आज तक जितने रहे कलाम साहब एक दो उम्मीदवारों को छोड़ दिया जाए तो तमाम लोग तो एक्टिव पॉलिटिशियंस ही रहे हैं। और एनडीए के लिए मुझे लगता है एनडीए को इस चुनाव में आना चाहिए।
चुनाव में तो आना चाहिए, लेकिन सहमति कहां से बनेगी? आपके सहयोगी दल खुद आपका विरोध कर रहे हैं।
देखिए, ये तो, ये तो, ये तो, ये तो मैं कह रहा हूं कि एनडीए में कहीं ना कहीं वह एक, मैं कहूँ, रणनीति की चूक हो रही है और एनडीए में स्वयं एक नेतृत्व का अभाव हो रहा है। सभी पार्टी वो एक, एक फेडरल कोलिशन की तरह काम कर रही है।
नेतृत्व ने,
एनडीए जैसे इससे पहले काम करती थी एक, एक शख्सियत के साथ, जब जॉर्ज फर्नांडिस के कन्वीनर हुआ करते थे, आडवाणी जी का एक महत्व था, अटल जी का महत्व था। आज एनडीए कहीं ना कहीं उस रूप में काम नहीं कर पा रही। बीजेपी कहती है एनडीए सब मानेगी तो हम करेंगे, एनडीए के दूसरे घटक कहते हैं बीजेपी जो निर्णय करेंगे हम करेंगे। यह जो भूल भुलैया है, यह भ्रम पैदा कर रहा है, ये कांग्रेस के पक्ष में जा रहा है।
आप एक तरह से शरद यादव के के उस उस पर टिप्पणी कर रहे हैं?
नहीं, मैं उनके ऊपर टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि एनडीए को जिस रूप में काम करना चाहिए, विपक्ष को आज जिस रूप में काम करना चाहिए, कहीं ना कहीं विपक्ष उसमें चूक दिखा रहा है।
चलिए, विपक्ष चूक दिखा रहा है। आपके सहयोगी दल के जनरल सेक्रेटरी केसी त्यागी साहब अब इस चर्चा में शामिल हो, हो गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बड़ी खबर में जुड़ने के लिए। आ, सवाल तो यही करेंगे जो अभी राकेश सिन्हा जी ने जिस तरह से पॉइंट उठाया है कि आडवाणी या कलाम को फिर से क्यों न लाया जाए, और वहीं एक तरफ शिवानंद तिवारी ने कहा कि प्रणब को ही सर्वसम्मति से बना देना चाहिए president. क्या रुख है आखिर जेडीयू का?
देखिए, ऐसा है कि आपके ही कार्यक्रम में आपसे एक महीने पहले मैंने कहा था कि ये सबसे बड़े गरिमा का पद है। भारत के जो सबसे पहले राष्ट्रपति थे राजेंद्र बाबू, उन्होंने राष्ट्रपति के पद को लेकर के टिप्पणी की थी कि ये इंग्लैंड की रानी की तरह से सेरेमोनियल पोस्ट नहीं है, भारत के जनप्रतिनिधियों के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि का पद है। नंबर एक, इतना बड़ा एक पद था कि जवाहरलाल जी और राजेंद्र बाबू लगभग एक जैसी कदकाठी के लोग थे। आज राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर के जिस तरह की छीछालेदर बहस हो रही है, मैं उसका हिस्सा नहीं बनना चाहता। राकेश सिन्हा जी ने जो टिप्पणियां की है कि जरूर जरूर लड़ना चाहिए, उन्होंने इंदिरा जी को कोट किया। तो आज गैर कांग्रेसवाद का भी उस तरह का दौर नहीं है जिस तरह का पहला था। कांग्रेस क्या समूचे देश में आज स्थिति में है क्या? आप उत्तर प्रदेश में गैर कांग्रेसवाद चला सकते हैं क्या? आप बिहार में गैर कांग्रेसवाद चला सकते हैं क्या? तो ये परिस्थितियां बदल गई। नंबर एक, उनकी टिप्पणी जो उन्होंने की है बीजेपी के नेतृत्व को लेकर के और एनडीए के नेतृत्व को लेकर के, तो वो या तो स्वीकार करें कि वो भारतीय जनता पार्टी के, के साथ जुड़े हुए हैं, तो मैं और तीखी टिप्पणी करूं। जब जो अटल जी का, आडवाणी जी का और जो जॉर्ज फर्नांडीज साहब का जो युग था वो समाप्त हो चुका है। उनकी कदकाठी के जाहिर इसमें कोई नेता नहीं है। लेकिन मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूं कि जिस तरह की काम करने की स्वतंत्रता जॉर्ज साहब की थी, क्या वो एनडीए में शरद यादव जी को दी हुई है क्या?
Do you have the NDTV Profit app? All the markets, all the news, and your own homemade, ready-made portfolio available there for you.
We will right now answer what you should sell, what you should buy when markets are down.
Download at ndtvprofit.com slash apps. Get the best app from the channel you trust.